रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के नेता और केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले ने कहा कि वो हवा का रुख देखकर तय करेंगे कि आने वाले समय में बीजेपी और कांग्रेस में से उन्हें किसमें जाना है। हालाँकि उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि जब तक सरकार रहेगी, वो एनडीए में बने रहेंगे। आठवले मुंबई में आयोजित एक कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि नसीम खान बोल रहे हैं कि उनके साथ आ जाओ, वो 10-15 वर्ष कांग्रेस पार्टी के साथ रहें, जब तक सरकार है तब तक वो एनडीए में रहेंगे और जब उन्हें अंदाजा हो जाएगा कि हवा किस दिशा में है तब वो निर्णय लेंगे। आपको बता दें कि रामदास आठवले का बयान ऐसे समय पर आया है जब बीजेपी और कांग्रेस चुनाव से पहले समान विचारधारा वाले दलों के साथ गठजोड़ पर जोर दे रही है। माना जा रहा है कि आठवले ने भी ताजा बयान इसी संदर्भ में दिया है। आठवले इससे पहले भी कई ऐसे बयान दे चुके हैं जो बीजेपी की विचारधारा से मेल नहीं खाते। कुछ दिनों पहले आठवले ने दावा किया था कि अयोध्या में विवादित भूमि असल में एक बौद्ध धर्म स्थल है। रामदास आठवले की पार्टी को महाराष्ट्र में मंत्री पद नहीं दिया गया। इसके अलावा उन्हें भी केंद्र में कैबिनेट दर्जा मिलने की उम्मीद थी, जो पूरी नहीं हो पाई, जिसके चलते आठवले नाराज माने जाते हैं। आठवले मुंबई से लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहते हैं। शायद इसके कारण वो कांग्रेस के नजदीक जाने की कोशिश कर रहे हैं।